देखिए, हमने समझा कि कैसे सोशल मीडिया, फिल्म्स, सीरियल्स, नौटंकियों, तथाकथित संतों, कही सुनी बातों आदि से सीखा हुआ धर्म और इतिहास कई बार उससे बहुत भिन्न होता है जो प्राचीन ग्रंथों में लिखा होता है। हमने प्रमाण भी देखे, हमने देखा कि हम जो मानते हैं कि लक्ष्मण रेखा खींची गई या पानी में डालने से पत्थर तैरने लगे, ऐसा प्राचीन ग्रंथों में भी लिखा है तो नहीं लिखा हुआ है। द्रौपदी ने दुर्योधन से कहा कि अंधे का पुत्र अंधा होता है, या फिर कर्ण बड़ा मासूम व्यक्ति था, या फिर एकलव्य बड़े गरीब परिवार से था। तो ये सारे भ्रम हमें किसने दिए? आज आज के समय के नाटकों ने, नौटंकियों ने, फिल्म्स ने और सीरियल्स ने दिए। तो इसलिए जब हमें धर्म और इतिहास की जानकारी करनी हो तो हमें प्राचीन ग्रंथों को पढ़ना चाहिए। लेकिन क्या जो पुराने ग्रंथ हैं वो भी पूरी तरह से ठीक हैं? क्या वो सत्यता की गारंटी हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। जैसे आज सीरियल्स बनते हैं वैसे ही पहले ग्रंथ बनते थे। जैसे आज किसी ऐतिहासिक विषय पर बने सीरियल अथवा फिल्म अथवा किताब में उसका रचनाकार अपने हिसाब से कुछ जोड़ तोड़ कर लिख देता है, वैसे ही पहले भी किया जाता था। फिल्में और सीरियल्स हों या कथा और ग्रंथ हैं तो सब रचनाएं ही। अक्सर हम मान लेते हैं कि कोई ग्रंथ, कोई किस्सा यदि सदियों पुराना है तो वो अक्षरशः सत्य होगा। क्यों होगा? क्या पुराना होना सत्यता की गारंटी बन जाएगा? आज किसी के द्वारा लिखा ग्रंथ एक हजार साल बाद क्या इस आधार पर अक्षरशः सत्य मान लिया जाएगा कि वो सदियों पुराना है? जैसे आज के रचनाकार हैं, आज के कथाकार हैं, आज के इतिहासकार हैं, आज के फिल्मकार हैं, वैसे ही पुराने समय में भी थे। पहले फिल्में और सीरियल्स नहीं बनते थे, लेकिन कथावाचन था, भजन थे, ग्रंथ थे, और इन सब में भी ऐसी ही जोड़ तोड़ होती रहती थी। रचनाकार ऐसी ही आजादी वहां भी लेते रहते थे। अब इस बात को आप Ramayana से ही समझ लीजिए। यह जोड़ तोड़ का ही नतीजा है कि आज हमारे सामने 300 से अधिक तरह की राम कथाएं उपलब्ध हैं। इनमें कई बातें समान हैं और कई बातें भिन्न हैं। जब राम एक तो उनकी जीवन गाथा भी एक ही तो होगी। यह भिन्नताएं कहां से आईं? जोड़ घटाव करने से। यह जोड़ घटाव सदियों से होता रहा है। कैसे हमें पता सदियों से होता रहा है? क्योंकि अनेकों राम कथाएं सदियों पुरानी हैं और उनमें आपस में विरोधाभास भी है। आप वाल्मीकि Ramayana देख लीजिए, तुलसीदास की रामचरितमानस, कंब ऋषि की राम अवतारम, रंगनाथ जी की Ramayana आदि अनेकों हैं। और यही नहीं, बौद्ध और जैन मत में भी सदियों पुरानी रामकथाएं हैं। इसके अलावा कंबोडिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया, वियतनाम आदि अनेक देशों में भी सदियों से अपनी अपनी रामकथाएं हैं और इन सब में अनेकों भिन्नताएं हैं। यानी सदियों से जोड़ घटाव होता रहा है।
अगर हम विश्व की सबसे प्रमुख दो रामकथाओं को देखें तो उनमें भी अनेकों भिन्नताएँ हैं। तुलसीदास की रामचरितमानस और वाल्मीकि Ramayana, यह विश्व की टॉप टू रामकथाएँ कही जा सकती हैं। जब इनमें ही हमें अनेकों भिन्नताएँ मिल जाती हैं तो अन्य रामकथाओं की तो बात ही क्या है, उनमें तो और भी बड़ी बड़ी भिन्नताएँ मौजूद हैं। तो भिन्न रामकथाओं की यह बड़ी बड़ी भिन्नताएँ ही बड़ी बड़ी मिलावटों का स्पष्ट प्रमाण है। किंतु मिलावट की दास्तां इतने पर भी रुक जाती तो भी बेहतर था। भिन्न रामकथाओं में भिन्नता हो तो भी चलेगा, लेकिन तब क्या कहा जाए जब एक ही ग्रंथ में भिन्नता हो, यानी ग्रंथ खुद ही खुद से भिन्न हो। और ऐसा किसके साथ हुआ है? वाल्मीकि Ramayana के साथ। और यह इस बात का प्रमाण है कि समय के साथ उस ग्रंथ में भी मिलावटें होती जाती हैं। अब क्योंकि वाल्मीकि Ramayana सबसे पुरानी रामकथा है, नतीजतन इसमें बहुत लंबे समय से जोड़ घटाव होते रहे और इतने हद दर्जे के हुए कि इनमें इतने सारे विरोधाभास आज हमें दिखने लगे हैं, और इसके ऊपर हम बहुत विस्तार से पहले चर्चा कर भी चुके हैं। तो समय के साथ ग्रंथों के अंदर मिलावट हो जाती है। कई ग्रंथ ऐसे हैं जो जिस महापुरुष की कहानी कह रहे हैं वो उसके सदियों बाद रचे गए हैं। जब किसी प्राचीन व्यक्ति की कथा को हम किसी ग्रंथ में पढ़ते हैं तो अधिकतर लोग यह मान लेते हैं कि यह ग्रंथ उसी प्राचीन व्यक्ति के समय में रचा गया होगा, किंतु वास्तविकता इससे सदियों दूर है। अधिकतर ग्रंथ उसके सदियों बाद लिखे गए होते हैं। जैसे यीशु के जीवन काल में बाइबल नहीं लिखी गई, उनके जीवन काल में उनके जीवन के प्रसंग नहीं लिखे गए, उनके सदियों बाद यह सब लिखा गया। ऐसे ही तुलसीदास जी हुए 500 साल पहले, उन्होंने कथा लिखी अपने से हजारों साल पहले हुए राम जी के ऊपर। अब खुद सोचिए कि उन्होंने कितना ऑथेंटिक इतिहास लिख लिया होगा। जब आज आर्कियोलॉजी, एपिग्राफी, लिंग्विस्टिक्स आदि अनेकों वैज्ञानिक पद्धतियाँ उपलब्ध होने पर भी हम दो चार सौ साल पहले के किसी व्यक्ति या घटना का एकदम सटीक इतिहास नहीं जान सकते, बस अनुमान लगाते हैं। तो सोचिए जिस जमाने में यह तकनीकें भी नहीं थीं, तब के लेखकों ने खुद से सैकड़ों हजारों साल पुरानी बातों पर कितना सटीक इतिहास जान लिया होगा। वे चाहकर भी अधिक सटीक इतिहास नहीं जान सके होंगे, क्योंकि उन पर कोई टाइम मशीन नहीं थी। और सोने पे सुहागा यह कि उन्होंने जो भी जाना होगा उसमें भी अधिकतर ने अपने अपने समय के और जरूरतों के हिसाब से कुछ ना कुछ जोड़ घटाव कर दिया होगा। जैसे आज की पीरियड फिल्म्स होती हैं, सीरियल्स होते हैं, बुक्स होती हैं, उनमें भी होता रहता है, कुछ ना कुछ अपने हिसाब से लोग जोड़ घटाव कर देते हैं। आज उपलब्ध सैकड़ों राम कथाओं में वाल्मीकि Ramayana को छोड़कर बाकी सभी श्री राम के समय के सदियों बाद लिखी गईं। यानी राम के वास्तविक इतिहास को जानने में यह कोई विशेष भूमिका नहीं निभा सकती।
किंतु क्या वाल्मीकि Ramayana श्री राम के इतिहास का सटीक चित्रण करती है? नहीं, क्योंकि आज जो ग्रंथ हमारे सामने वाल्मीकि Ramayana के नाम से उपलब्ध है, यह वो है ही नहीं जो कभी वाल्मीकि जी ने रचा होगा। और वाल्मीकि Ramayana तो क्या, किसी भी प्राचीन ग्रंथ की मूल प्रति आज हमारे पास मौजूद नहीं है और ऐसा कोई भी ग्रंथ अपने मूल रूप में नहीं बचा है जिसमें मिलावट ना हुई हो। सब में मिलावटें हो चुकी हैं और वाल्मीकि Ramayana में तो मिलावटों की भरमार हो चुकी है। तो इसीलिए प्राचीन ग्रंथों को भी अगर आप पढ़ें तो एकदम आंख मूंद कर उनसे सटीकता की गारंटी आप नहीं ले सकते। उनमें भी पढ़ते समय आपको अपने विवेक का इस्तेमाल करना होगा, तब आप असली इतिहास तक पहुंचने की प्रयास कर सकेंगे, अन्यथा भटक जाएंगे कहीं। तो हम ये देखेंगे कि जब हर जगह भटकाव है, हर जगह मिलावट है, तो फिर श्री राम के सही व्यक्तित्व तक हम कैसे पहुंचेंगे, इसके विषय में हम आगे बात करेंगे। धन्यवाद।
वीडियो पसंद आने पर कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।